दोस्तों, अगर आप भी रोहित शर्मा और हार्दिक Pandya को शानदार खिलाड़ी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, भारतीय टीम ने श्रीलंका को बुरी तरीके से रौंद कर 2-0 से वनडे सीरीज़ पर कब्जा जमा लिया है, जिसके बाद भारत की नज़र लंका को क्लीन स्वीप करने पर है। अपने इसी लक्ष्य को हासिल करने के लिए तीसरे वनडे मैच में हार्दिक ने टीम में एक साथ कई बड़े बदलाव कर दिए हैं और दो सबसे बड़े मैच विनर खिलाड़ियों को बाहर का रास्ता दिखाकर ऐसे सितारों को मौका दिया है जिनके नाम सुनकर आपके चेहरे पर मुस्कान आ जाएगी। तो आखिर तीसरे वनडे में क्या है हार्दिक का मास्टर प्लान? उनके बदलाव के साथ साथ पूरी Playing 11 को हम आपको दिखाएँगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, रोहित शर्मा, विराट कोहली और हार्दिक Pandya में से सबसे बेहतरीन कप्तान कौन है? कमेंट में ज़रूर बताइए। दोस्तों, टी के बाद रोहित शर्मा की कप्तानी में हिंदुस्तान ने श्रीलंका को कुचल के रख दिया। तीन मैचों की वनडे सीरीज़ में भारतीय टीम ने अपने होनहार खिलाड़ियों की बदौलत 2-0 से शानदार जीत हासिल कर ली। श्रीलंका भारत आई थी भारतीय टीम को उनकी सरजमी पर हराने के लिए, लेकिन उनके इरादे उन्हीं पर भारी पड़ गए, क्योंकि टीम इंडिया में वापसी कर चुके भारत के दो सबसे बड़े सितारे रोहित शर्मा और विराट कोहली, जिन्होंने पहले वनडे में ही अपनी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी के दम पर श्रीलंका को कहीं का नहीं छोड़ा और भारतीय टीम को तीन सौ तिहत्तर रनों तक पहुँचा दिया, जिसके बाद गेंदबाजी लेकर आए उमरान मलिक और एक के बाद एक लंका को विकेट चटकाकर सड़सठ रनों से उन्हें करारी हार सौंप देते हैं। दोस्तों, इस मुकाबले में जीत के बाद भारतीय टीम का भरोसा तो सातवें आसमान पर था, लेकिन श्रीलंका की तो हालत खराब हो गई थी। वो दूसरे वनडे मैच में अपनी लाज बचाना चाहते थे और उन्होंने धमाकेदार वापसी भी करी। दूसरा वनडे मैच बेहद कांटे का हुआ। हालाँकि कोलकाता का मैदान गेंदबाजों के मुफीद था और उसी के चलते उमरान मलिक के साथ mohammed siraj और कलाई की जादूगर कुलदीप यादव ने श्रीलंका की धज्जियाँ उड़ाकर रख दी और श्रीलंका बहुत छोटा सा स्कोर अपने नाम कर पाया। लेकिन इस लक्ष्य को चेस करते हुए लंका के गेंदबाजों ने भी पलटवार किया। जी हाँ दोस्तों, एक समय तो ऐसा आया था कि भारतीय टीम हार के मुकाम पर पहुँच गई थी, लेकिन सलाम है केएल राहुल को, जिन्होंने अंत तक नाबाद रहते हुए एक मैच विनिंग पारी खेली और श्रीलंका के जबड़े से जीत छीन लाए। इसके साथ उन्होंने श्रीलंका के सभी उम्मीदों को चकनाचूर करते हुए उनका घमंड भी तोड़ दिया था। लेकिन दोस्तों, श्रीलंका अब चुप बैठने वाली नहीं है, अपनी बेइज्जती का बदला लेने के लिए किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार है। ऐसे में तिरुवनंतपुरम में होने वाला तीसरा वनडे मैच सबसे रोमांचक हो जाता है, लेकिन हार्दिक Pandya भी लंका को रौंदने के लिए पूरी तरीके से कमर कस चुके हैं और उन्होंने एक बेहद खतरनाक मास्टर प्लान तैयार किया है, जिसके अनुसार उन्होंने टीम में कई बड़े बदलाव किए। कुछ बड़े खिलाड़ियों को बाहर का रास्ता दिखाया गया तो वहीं अपने चहेते खिलाड़ियों को टीम इंडिया में मौका दिया गया है। आपको बता दें, तीसरे वनडे में हार्दिक ने ओपनिंग की ज़िम्मेदारी तो भारतीय टीम के नियमित कप्तान रोहित शर्मा को सौंपी है, लेकिन उन्होंने रोहित का साथ ही बदल दिया है। जी हाँ, वनडे क्रिकेट में दोहरा शतक जड़कर इतिहास रचने वाले युवा धाकड़ खिलाड़ी ईशान किशन को उन्होंने तीसरे वनडे की Playing 11 में मौका दिया है। इसके पीछे की एक बड़ी वजह यह भी है कि शुभमन गिल कोई शानदार परफॉर्मेंस नहीं कर पाए थे, इस वजह से उन्हें टीम से अपनी जगह गंवानी पड़ी है। वहीं ईशान किशन सिर्फ खुद को साबित करने का एक मौका तलाश रहे थे। ऐसे में हार्दिक Pandya ने उन्हें ये मौका देकर उनके चाहने वालों को भी खुश कर दिया है। वहीं दोस्तों, इनका साथ निभाने के लिए रोहित अपने सबसे भरोसेमंद खिलाड़ी विराट कोहली पर भरोसा जता रहे हैं। हालांकि विराट ने पिछले मैच में सभी को निराश किया था, लेकिन एक खराब मैच से इस खिलाड़ी का रुतबा बिल्कुल भी कम नहीं होता है। तो वहीं दोस्तों, मिडिल ऑर्डर में हार्दिक Pandya ने खराब फॉर्म का सामना कर रहे श्रेयस अय्यर को भी टीम से बाहर कर दिया है। हालांकि खराब फॉर्म कहना इस खिलाड़ी के साथ नाइंसाफी होगी, लेकिन पिछले दो मैच में अय्यर की परफॉर्मेंस औसत से भी कम रही है। ऐसे में जब आपके पास टी ट्वेंटी का नंबर वन बल्लेबाज है तो क्यों ना उसे मौका दिया जाए। और हार्दिक ने नंबर चार के पायदान पर सूर्य कुमार यादव को वनडे की Playing 11 में मौका देकर उनके साथ इंसाफ कर दिया है। उनका साथ निभाते हुए हमें दिखने वाले हैं केएल राहुल, जिन्होंने पिछले मैच में ही सबसे अहम पारी खेली थी। ऐसे में इस खिलाड़ी ने अब अपनी जगह को लगभग निश्चित कर ही लिया है और हार्दिक भी उन्हें पायदान से हटाना नहीं चाहते हैं। दोस्तों, ऑलराउंडर डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी खुद हार्दिक Pandya के कंधों पर रहने वाली है, जो इस सीरीज में अब तक कोई खास परफॉर्मेंस नहीं दे पाए हैं। वहीं उनकी फॉर्म बेहद खराब नजर आ रही है। ऐसे में हार्दिक Pandya के पास खुद को साबित कर गेंद और बल्ले दोनों से तबाही मचाकर अपनी जबरदस्त फॉर्म हासिल करने का सुनहरा मौका है और इसी को ध्यान में रखते हुए हमें हार्दिक Pandya से एक बड़ी पारी देखने को मिल सकती है। तो वहीं उनका साथ निभाते हुए हमें अक्षर पटेल दिखने वाले हैं, जो अपने करियर के सबसे बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं। गेंदबाजी से भी अक्षर का जादू सर चढ़कर बोल रहा है और बल्ले से तो उनकी जितनी तारीफ की जाए कम है। ऐसे में ये दोनों भारतीय टीम के सबसे बड़े मैच विनर साबित हो सकते हैं। तो वहीं हार्दिक ने दोबारा कुलदीप यादव पर भरोसा जताया है। इस खिलाड़ी ने सच में सभी का दिल जीत लिया है। तो वहीं पेस अटैक की जिम्मेदारी हार्दिक ने सौंपी है मोहम्मद शमी, mohammed siraj और उमरान मलिक की तिकड़ी पर। इन दोनों ने अब तक सीरीज में बेहतर प्रदर्शन किया है। ऐसे में हार्दिक गेंदबाजी आक्रमण में कोई भी बदलाव नहीं करना चाहते थे। हालांकि मोहम्मद शमी को अपनी लय प्राप्त करना है, वो इतने बेहतरीन फॉर्म में नजर नहीं आ रहे थे, लेकिन ये गेंदबाज किस दर्जे का है ये पूरी दुनिया जानती है। ऐसे में मोहम्मद शमी से हमें तीसरे वनडे में सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस देखने को मिलने वाली है। तो दोस्तों, हार्दिक की ये Playing 11 सूर्या और ईशान के साथ बेहद खतरनाक हो गई है। वैसे आपको क्या लगता है तीसरे वनडे के लिए टीम इंडिया में कौन से बदलाव होने चाहिए? अपने जवाब कमेंट में जरूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को।